अपने से कितने हैं जिनके अंदर गुस्सा है कितने हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा है कितने हैं जिनका मन कर रहा है मेरे को आकर के यहां पे मारने का नहीं कोई देखे शुकार है मैं बच गया तो यह जो एंगर है यह अच्छा है या बुरा है बुरा, बुरा है, कितने हैं जो कहते हैं गुस्सा अच्छा है, जिनका आथ यहां तक गा रहे हैं, डियू आगे नियाए हो क्या, वो तेरी एक बंदने हाथ उपर गया, लड़की ऐसे से कर रहे हैं, कि तर क्या करवा देते हो आप, भाई, क्यों इकना जिलम ढाते हो, निन् पुर्स को मकारों हता है, कुछ कर रहे होता हैं अंदर से आता हैं तो यह जो गुस्सा है, यह ना अच्छा है नदा बुरा है, it is a creative force as well as a destructive force, depends यह और आपको इसको भुस करना आता हैं तो, यह जो बात मैंने कही है, इसको आप मैंसे कोई है, जो समझ पारा है और एक्सल 100% देंगे और काम में उसको निकालेंगे कि भई अगर कोई कुछ बोल रहा है गलत तो उसको कुछ मत बोलो और मन बोलो कि अब इसको करके दिखाएंगे कि हम कैसे कर सकते हैं उसको अगर हम चैनलाइस करेंगे तो वह हमारा अंगर पॉजिटिव डिरेक्शन में जाएगा और और हमारी बोडी पे नेगेटिव एग भी नहीं पड़ेगा उसांगर का इसको अगर किसी के ऊपर हमने उसका किया तो क्या होता है रिलेशन खराब हो जाता है गुस्से में पता नहीं होता हैं क्या कर जाएं खुद को हाम कर सकते हैं यह बड़ी अच्छी बात बोली लोग टैसे नहीं आए आप खुद भी आगए कई पर कह रहता है जब बहुत गुस्सा आरा होता है तो हम खुदी को हाम करना शुरू कर लिए एक के बाद एक सुट्णा मारते चले चारे जा रहे है या तेस गाड़ी चला रहे है कुछ भी कर रहे हैं तो यह सब आप क्या कर रहे या तो अपने आप पे या औरों पे यानी कीुलोगों पे कि वह मिरे साथ ऐसा किसे कर सकता वह ऐसा कैसे कर सकती है छोड़ूगा इंभर बढ़ दो लेकिन अंदर करने का घॉत बन नहीं में बसक जोड़ूआ बंद में पाफ्यल भी सकता है किसी के लिए उल्टा सोच रहे हो यानि कि अपने अंदर भी गुस्सा कर रहे हो उस पर्षन के पीछे से गुस्सा कर रहे हो यानि जब आपके पापा ओफिस गए है तो अपनी मदर को जहागर के बोल रहे हो समझालो अपने पती को ये गुस्सा डिस्ट्रक्टिव है यानि दो चोईस है ना आपास में एक है लोगो पे निकालो लोगो में दूसरे भी आ गए आप खुद भी आ गए दूसरा क्या है अपने काम पे निकालो ये कमाल की एनरजी है इसमें बहुत पावर है इसको बोलते हैं गुस्से को सही से चनलाइज करना इसका में प्राक्टिकल एग्जामपल बता हूँ आप सबको जिससे बड़े अराम से रिलेट करोगी अभी IPL कितनों ने देखा था IPL फाइनल इसके बीच में था SRH vs CSK उसमें क्या हुआ था जब CSK की बेटिंग आई थी? शेन वाटसन का याद है किसी को क्या हुआ था? कितनी बॉल्स तक एक भी रन नहीं बना था? 10 बॉल्स 10 बॉल्स 10 बॉल्स तक एक भी रन नहीं बना था और कहा निकाला उसने अपने गुस्से लिए? उसको चैनलाइज किया अंदा धूद नहीं मारना शुरू कर दिया समझ ले ना? गुस्से में दो आप्शन्स थे या तो जब इतना गुस्सा आ गया तो सामने से ब जो भी आ रहा है मैं तो मारूंगा तो ऐसे में क्या होता है आउट हो जाते हैं लेकिन इसने वह गलती नहीं करे इसने क्या किया देखा पहले पकड़ा अपनी वीक्नेस को भी समझा क्यो भई राशित खान से पंगा नहीं लेना है देखा सामने से कौन आया चल बेटा आ गया यह मेरी स्रेंथ है अब निकालता हूँ अपना गुस्षा और सेंच्वरी तो यह आर्ट अगर हमारे अंदर आ जाये तो कमाल हो सकता वारा गुस्षा अपने अपने काम पे निकाल गया हाँ आप लिया एंगर को पॉजिटिव में कि अहिकर ले सकते हैं होताए जो आपको डीमॉरलाइब करथे हैं तो आप अव्हे पेस्तक को प्रावट पिल करवाना चाहते हो moments उस चीज चीज कोadenर ना कि दिखाना हो है अब तो SERIOUSLY हमें को बोलके नहीं दिखाना है आन्सकाम करी दिखाना है तो एक वो होता है जो एंगर से पॉजिटिव एमें हम ले सकते हैं लेज़ किया बिग आन पर हो नहीं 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 यह जो आंटी अंकल होते हैं हमारे करीबी दूर के रिष्टदार होते हैं जो आकर के पीछे से भी आपके और आपके मूँ पे भी बढ़ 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 भाल तुकी बाते खुद की जिंद की जण्ड़ा लेकर नागर के आपको बोल रहे हैं अब ऐसे में गुस्सा आता है अगर आपने लोगों पे भुसा निकाला तो क्या हो गुईसा क्या है, पहले इसको अच्छे से समझ दो लोइन्ट कॉल इट गुदसा, गुदसा क्या है एनर्जी, यानि सैंसेशंशेंस हो रही है जवाँ पूरे होता है, यहाँ पर अश्षजेंसे ऑनरजी भड़ रही होती है हमारी अगर अगर उस टाइम पे आपने उनको कुछ भी बोला या उनको छोड़ो अपने घरवालों को भी उनके पीछे से उनके बारे में कुछ भोला तो क्या हूँ? आपकी एनर्जी निकल नहीं गई? एनर्जी वेस्ट नहीं हो गई? इससे बेटर क्या है? किसी वेस्ट कुछ नहीं बोला बहुर से बिल्कुल कूल हो, काम हो, अंदर से एनर्जी भढ़ रही है और सिर्फ अपनी उस एनर्जी को एक डिरेक्शन दे दे कि अब क्या करना है? उस परसन का नहीं? काम, काम, मैं बार-बार इस चीज़ को रिपीट कर रहा हूँ तो कि यही पर्मनेंट सोलूशन है नहीं तो आप कुत्ते बिल्ली की ललाई में ही फसे रह जाओगे जिन्दगी भर के ले आप किसी के बारे में उल्टा बोलते रहोगे वो आपके बारे में उल्टा बोलता रहेगा बिकार में दुश्मन पैदा कर लोगे यह जो रास्ता जिसकी मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर अगर कोई आपका बहुत बुरा भी करेगा तो वो भी आपका दोस्त है क्योंकि वहीं से आपको एनरजी मिल रही है और यह जो एनरजी होती है वन-pointed होती है यहाँ पर distractions नहीं होते है कभी नोट किया है गुस्से से जो आपको एनरजी मिलती है that becomes one-pointed क्योंकि उस वक डर खतम हो जाता है कभी आपने नोट किया हो गुस्से में चाहे हम कोई गलत काम करें चाहे हम सही काम करें ऐसे से काम कर जाता है आदमी या औरत जो उसकी capacity से बाहर है जानवरों में इस चीज़ को observe करो जब किसी जानवर मा के बच्चे के उपर जानवर बच्चे के उपर तो एनरजी कहां से आई है उसे से आई है डोंट ट्राइ टू प्रूव चिंदी पीपल अबाउट चिंदी थिंग्स इस बात को ध्यान से समझ ले ना अगर समझ पाऊ तो जातर लोग जो लाइफ में फेल हो जाते हैं वो इसले नहीं होते कि वो बहुत बड़ा सोचते हैं और उसको अचीव नहीं कर पाते हैं वो इसले फेल हो जाते हैं क्योंकि वो बहुत छोटा सोचते हैं और उसको अचीव कर लेते हैं आई बात पकड़ रहे हैं नहीं आई उपर से गई लोग इसले नहीं फेल होते हैं तो अपने माइन में सोचते रहते हैं कि मुझे महीने का एक करोड कमाना है तो क्यों फेल होते हैं? कि अभी मेरे पास में जॉब नहीं है मुझे कहीं से भी तस हजार की जॉब लग जाए तो उनका गोल अचीफ हो गया लग गई दस हजार की जॉब तो सोच समझ कि आपने गोल सेट करना कि ऐसे कुछ गोल सेट मत कर देना अपने माइन में दुनिया के प्रेशर की होज़ए से कि आपका पोटेंशल है पता नहीं क्या और आप इतने में जागर गग अटक जाओ जिन्दी बर के लिए स् fraction स्थ Sally मैं तर स्थ Gary अब फोग है जो आपको बोल रहे है जो आपको उल्टा बोल रह Remember बीड दूब माहं disc माइक मत फैक न, माइक अब अगर कोई लोग है जो आपको उल्टा बोल रहे हैं मैंने इसका अंसर में से दे दिया है फिर भी दुबारा से में देता हूँ एक option यह उससे लड़ो उससे लड़े तो क्या हुआ आप अप असी के लेवल पे नहीं आ गए अब उसमें और आप में फर्क क्या रहे गया कुछ भी फर्क नहीं है इधर से आप बोलोगे उधर से वो बोलेगी यप बोलेगा यही गेम चलती रहेगी तो दीरे दीरे आप ऐसी बन जाओगे ऐसा होता नहीं है जिन लोगों के साथ हम रह रहे होते हैं जैसे आपके दोस्त होते हैं दीरे दीरे आप उसी रंग में नहीं डहने लग जाते हैं तो जैसे लोगों से लड़ोगे दीरे दीरे आप भी वही लेवल आज़ाएगा आज आप कह रहे हो कि वो मुझे बोल रहा है और जब आप दस साल बाद आप ऐसे किसी और को बोल रहे होगे यह बंदे कैसे हैं ऐसे लोग कभी सोचा है जिनका काम यह उल्टा बोलना है ऐसे पडोसी कैसे पैदा होते है ऐसे रिष्टदार कहां से आते है कभी ना कभी उनको भी किसी ने ऐसे बोला था, तो वो उनके अंदर दबा रहे गया, कोई भी बंदा है उसको जा करके आप उल्टा बोलते रहो, बोलते रहो, और अंदर फ्रस्ट्रेशन बढ़ जाती है, तो फ्रस्ट्रेशन है, एंगर है, गुसा है, अब आप कहो, कि नही वहाई बार बार याद आएगा? यहाई ज़से भी बार याद आएगा? यहाई जैसे मैं आपको बोलता हूं कि यहाँ पे किसी भी रेड शिर्ट वाले लड़के को मत बेखना कहाँ गई नजर एक लगम से? रेड शिर्ट रेड शिर्ट अपारेल क्या हूं? यहाई ज़से लिए यहाई ज़से लिए तीसरा सोलुशन के जिसकी मैं बात कर रहा हूं पूरी दुनिया जितना उल्ट बोल यह आपके बारे में बोलने दो उसको एनर्जी को प्रिजर्व करो और अपने काम में लगग यहाई लिए अपने आपके लिए और लॉड़ी नहीं क्या है आपके लॉड़ी अपने के बताओ जमाय दुष्मन होता है उनसे एनरजी लो अनको पनी स्ट्रेंथ बनादो हाह लेस्ट बिग हन फोर खुझे जी विस्टियो आफ रवे बेर्श थैंक ये सो मुझ पर कमी थैंक ये कर दे दो बेर्श्यक. खिले जी ञाओे टिए जाने विस्टियो आफ रर्श तरह चुझे सो मुझोग विस्टियो आफ नुझे एकाम्ने काज़ाओगे लिए। झाल झाल